आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ Hello guys, we are going to solve this question In this question, given the least number that must be subtracted from 202 make it perfect square हमें यह बताना है कि यह जो 202 है इसको perfect square बनाने के लिए इसमें से क्या हमें subtract करना जाहिए ठीक है तो देख लीजिए इसे कैसे करते हैं इसके लिए हम क्या करते हैं इसके लिए हम square root method division method से लगा के बड़े आराम से इसकाहां से निकाल सकते हैं कैसे सबसे पहले हम क्या करेंगे सबसे पहले इसे square root में लिख लेएंगे number क्या के बड़ेण 202 इसको लिख लिजिए आप 202 इसके बाद इसकी करते हैं pairing तो pairing करने के लिए हम क्या करेंगे 2-2 की pairing होती है इतना द्यान तकना ठीक है पीछे से pairing करना स्टार्ट करते हैं और दो दो की पेर होती है तो यह दो पेर बन गए ठीक है अब ऐसा नंबर डोड़िए जो आप जिससे इसमें डिवाइड करो मतलब ऐसा नंबर डोड़ते हैं कि जिसका स्क्वेर दो पहले जोड़ा जो है फर्स्ट पेर है उससे कम आना चाहिए तो 2 का स्क्वेर तो 4 जयादा निकल जया एसलिए 1 का स्क्वेर ठीक है तो 1 इंतो 1 तो यहाँ पर रख लेते हैं 1 अब 2 में से 1 को मैंनिस करेंगे तो क्या बचेगा आपका तब आपका बचेगा 1 ठीक है इसके बाद फिर से यही sign लगा लेते हैं और अगले pair को ताल लेते हैं 0,2 और इन दोनों को add कर लेते हैं 1 और 1 को add करेंगे तो क्या हो जाएगा 2 अब 2 पर ऐसा number put करिए जो जिसका square इससे कम आता हो तो 4, क्योंकि 5 रखे ज़्यादा हो जाएगा 125 हो जाएगा ठीक है तो 4 और 4 से ही multiply करेंगे 24, 94 ठीक है जब minus करोगे तो क्या आएगा 6 आएगा 6 ठीक है यह 6 ही वह number है जिसको अगर हम 202 में से minus कर दें तो यह perfect square बन जाएगा 196 किसका होता है यह 14 का square होता है ठीक है तो वह number क्या है required number 6 है जिसे हम अगर 202 में से minus कर देंगे तो यह क्या हो जाएगा यह complete square में कर नोट हो जाएगा तो answer is 6 and option number first is correct here Thank you guys